यह भी एक वराइटी है आपको देख सकते हैं कि इसका लीफ थोड़ा डिफरेंट है और इसका जो स्वाजिकम वराइटी में बहुत ही अट्राक्शन फ्लावर है विस इंडिया का जो सेम लीफ है आपको बहुत लोग इसके उपर इसका और इसमें सीड़ पॉड सेट होना ब बहुत ही मुश्किल है और इसके अलो फ्रेंड्स मेरे नाई वीडिये के लिए सबी लोग को स्वागत करता हूं आज कर जो टॉपिक के अडिनियम स्वाजिकम का उपर है स्वाजिकम क्या होता है मैं बताता हूं यह भी एक वेराइटी है आपको देख सकते हैं कि इसका ली मैं में जो बेस्ट भलवरिंग आइटम में है कि स्वाजिकमाइटम में है स्वाजिकम बहुत ही डिफ्रेंट कलर अए और इसका cross pollination हो के color भी change हो चुका है इसलिए कि identify करना बहुत ही मुश्किल है इसका कौन सा color है क्या है और इसका जो variety क्या है सभी identify करना थोड़ा मुश्किल है मेरे को यह मिला है जो मैं खरीदा हूँ दो साल पहले इसका जो quality बहुत सूपर आया है इस जैसा quality मिलना थोड़ा म मुश्किल है और इस seed grown में मिलना भी बहुत मुश्किल है और इसके साथ और साथ में दूसरा color भी दिखाता हूँ प्रेंट्स जो अभी देख रहे हैं यह Missy India है जो स्वाजिकम वरेटी में बहुत ही attraction flower है Missy India का जो flower है वो आपको Google भी कर सकता है इसका जो flower बहुत ही मुश्किल है पॉलन मिलना भी मुश्किल है साथ और साथ जो मेरा यह बहुत ही अच्छा plant है मैं आपको और एक थोड़ा पीछे से दिखाऊंगा हाँ देख लो फ्रेंट्स बहुत सूपर है बहुत ही attraction ऐसा ही कि अगर ऐसा वाला plant आपको गर में एक हो तो 100% आपको जो आप अगर वीडियो में ऐसा दिख रहा है तो डिरेक्ट कैसे दिखता है इतना इतना बहुत ही ब्यूटिफुल फ्लावर अडिनियम वेराइटी में तो कम है इसलिए कि स्वाजिकम बहुत ही वन आप मैं फेवरेट है स्वाजिकम वेराइटी बट इसको फूल मिलना थोड करना ही पड़ेगा साथ मैं आपका जो फ्रेंट्स लीफ का भी मैं दिखा दूंगा लीफ ऐसा होता है यह भी देख लो स्वाजिकम का जो सेम लीफ है आपको बहुत लोग इसके उपर जो फ्रॉड भी कर रहा है ऐसा है कि यह मिस इंडिया यह करके बट आपको मैं लीफ इ आपको खरी सकता है बहुत अच्छा केरिंग है थोड़ा स्लो ग्रोथ है ऐसा है कि फास्ट ग्रोथ नहीं है जो स्वाजिकम वराइटी और बंच और मिल जाता है इसलिए बता रहा हों कि जो यह क्वालिटी आपको मिलने के लिए थोड़ा मुश्किल है बट मैं भी बहुत सर्च करने का बाद मेरे कोई एक्वालिटी मिला है ओके फ्रेंट अगर इसके उपर कोई डाउट हो तो ऐसा कि स्वाजिकम का ऊपर कोई डाउट हो तो बता देना जो मेरा नॉलेज में है तो मैं शेर कर लोग आपके लिए इसमें उतना प्यूरिटी नहीं है फिर भी स्वाजिकम का अग व्रेटी यह लिफ भी देख सकता है इतना प्यूरिटी नहीं है इसमें वान आफ्ट ब्लूनर है अच्छा है बहुत ही क्वूट यास अचने के लिए और स्वाजिकम आपको सिंगल पिटली मिलेगा निसलो घौका कणि अमन जाएगा और कोस्ली प्लाइन इसको एक प्लाइंटको जो मेच्वडरғ प्लाइंटको से कम 10,000 का उपर है इसलिए कि इसको मिलना भी और इसको ग्राफ्ट सभी मिल सकता है ग्राफ्ट को ज्यादा नहीं जाना क्योंकि तो ग्राफ्ट का वज़े से इसका जो क्वालिटी पूरा चले देखो फ्रेंट्स उसका क्वालिटी भी चेंज हो गया ऐसा कि जो यह तर्ड ऑफ़ाजिक में स्वाजिकली इसका यह जोगा क्वालिटी पूरा चेंज हो गया कि जो होता है कि जो क्रॉस पॉलिए होने का बाद पूरा उसका गया तो आप कम से कम ग्रूब करलो क्owa लिटी देख़के अब खरिद लो या बेज लो क्योंकि तो ऐसा cross-pollination होने का बाद लीफ भी चला गया पूरा उसका quality में पहले दिखाया है ना उसका quality में इसमें बहुत ही फरक है इसलिए बता रहा हूँ और इसके साथ मेरे white white color का भी जो स्वाजिकम में मैं दिखाता हूँ वो भी बहुत ही सुन्दर है देख सकते हैं कि यह white color का स्वाजिकम में very beautiful है इसका जो स्वाजिकम का color होता है ना बहुत ही attraction है बहुत ही attraction color ऐसा है कि इसका जो pearl white सभी color होता है white में आप लीफ में भी देख सकता है बहुत ही super leaf से इसका और इसमें seed pod set होना बहुत ही मुश्किल है अगर सेट होने का बाद जो यह variety मिलना भी बहुत ही मुश्किल है और इसके साथ साथ डाइमेंड रिंग करके भी एक variety है मैं मेरे पास plant है बट खिला नहीं है फूल खिला नहीं है मैं उसको photo में इस video में अटाच करूंगा और इसमें बहुत ही ऐसा ही कि पंदरा का उपर color से cross pollination होने का बाद मेरे पास जो है मैं पूरा color में दिखा दिया ओके फ्रेंड्स मैं अभी पूरा खतम करने वाला हूं अगर आपको इसके उपर कोई doubt हो तो बता देना मैं मेरे को जिदना knowledge है मैं आपको बता देता हूं thank you take